Hello guys, welcome to our YouTube channel. तो देखिए, मैं आपका दोस्त अभय आज आप लोगों के साथ लेकर आ चुका हूँ वीडियो, जिसमें आज हम देखने वाले हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी सोल के जो भी स्टूडेंट हैं जिनके Semester 1 के एग्जामिनेशन चल रहे हैं, उनका एक सब्जेक्ट है Constitutional Values and Fundamental Duties. मैं लेकर आया हूँ आप लोगों के साथ आज इस सब्जेक्ट के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैंगे, आपको सिर्फ यही कर लेने चाहिए। इनके अलावा आप और कुछ भी ना करें तो भी आप बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो और देखते हैं Semester 1 के एग्जाम्स के लिए Constitutional Value and Fundamental Duties के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना करा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चंस को। फर्स्ट क्वेश्चन है, discuss the constitution of India as a federal and as a republic. जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है हमें वो एज अ फेडरल और एज अ रिपब्लिक दोनों तरीकों से एक्सप्लेन करना है, ये कैसे अलग-अलग है या क्या इसमें सिमिलरिटीज है। सेकंड है, explain the basic feature of Indian constitution. जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है उसके बेसिक फीचर्स क्या-क्या हैं, वो सभी फीचर्स हमें एक्सप्लेन करने हैं। नेक्स्ट है, critically analyse the secularism in India in reference with सर्वधर्म समान भाव। जो सेकुलरिज्म है इंडिया में उसे हमें एक्सप्लेन करना है, एनालाइज करना है विद रेफरेंस, किसके रेफरेंस के साथ, सर्वधर्म समान भाव के रेफरेंस में एक्सप्लेन करना है, एनालाइज करना है, ठीक है। नेक्स्ट है, define the social, political and economic justice in Indian constitution. जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें सोशल जस्टिस क्या है, पॉलिटिकल जस्टिस क्या है और इकोनॉमिक जस्टिस क्या है, इन तीनों को अलग-अलग एक्सप्लेन करना है, सभी के बारे में बताना है। नेक्स्ट है, briefly explain liberty, thoughts, expression, faith, worship as a fundamental rights. Liberty, thought, expression, faith, worship ये हमारे कैसे फंडामेंटल राइट है, उन्हें एक्सप्लेन करना है ब्रीफ में। नेक्स्ट है, what is equality. Equality क्या होती है, explain equality before law mention under article 14। और आर्टिकल 14 के अंदर इक्वलिटी बिफोर लॉ क्या मेंशन है, ये एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट है, describe the fraternity in Indian constitution. Indian constitution में फ्रेटर्निटी का क्या मतलब है, क्या होता है फ्रेटर्निटी, इसे एक्सप्लेन करना है आपको। नेक्स्ट है आपका, explain the concept of rights and duties consciousness in ancient India. Ancient India में राइट्स और ड्यूटीज क्या कॉन्शियसनेस थी, उन्हें एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट है, explain the fundamental duties mentioned in Indian constitution. Indian constitution के अंदर क्या-क्या फंडामेंटल ड्यूटीज मेंशन है, 11 फंडामेंटल ड्यूटीज है, उन सभी को आपको इनमें एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट है, what is fundamental duty, examine the view of Supreme Court on duties. Fundamental duties क्या होती हैं और कोर्ट का क्या व्यूज है, सुप्रीम कोर्ट है उसका क्या व्यू है इन फंडामेंटल ड्यूटीज के ऊपर, ये एक्सप्लेन करना है आपको, ठीक है।
तो देखिए दोस्तों, आज हमने देखे ये आपके पास टेन क्वेश्चंस हो गए जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि आपके मटेरियल में ये चैप्टर सिर्फ थर्टी एट पेजेस में कवर कर लिया गया है, तो इसमें से कुछ और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस बन ही नहीं सकते। यही इसमें से सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो बने हैं। इनके आंसर आपको मिल जाएंगे, ना मिले तो मैंने अपनी पिछली अभी कुछ टाइम पहले वीडियो डाली है one shot revision of constitutional value and fundamental duties, उसमें मैंने इन सभी कंसेप्ट्स को बहुत ही डिटेल में, इन सब के आंसर उसी वीडियो में आपको दिए गए हैं, बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन कर रखे हैं सभी क्वेश्चन, सभी कंसेप्ट्स को। आप उसमें से इनके आंसर ढूंढेंगे तो आपको आसानी से मिल जाएंगे। मे बी आज की वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रही होगी, आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.